Hi friends, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी story I want to sleep with you का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको ये स्टोरी पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए अब हम अपनी स्टोरी शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जान चेंग से मिलने जाता है और चेंग को अपनी और ईबो के रिलेशन के बारे में सब कुछ बता देता है, जो चेंग को ऑलरेडी ईबो बता चुका था। लेकिन चेंग अपने ब्रदर के मुंह से ये सब कुछ सुन के बहुत खुश था। वो अपने ब्रदर के लिए बहुत खुश होता है। फाइनली जान थोड़ा रिलीफ करता है। वो वहाँ थोड़ी देर चेंग से बात करता है और वापस वांग मेंशन आ जाता है। वो आके देखता है कि वो अभी तक ऑफिस से वापस नहीं आया था, इसलिए वो अपने रूम में जाता है और फ्रेशन अप होता है और बेड पर लेट जाता है। वो अपने मन में सोच रहा था कि आखिर वो जी और हेसांग दोनों से क्या कहेगा। वो तो जानता है कि वो उन्हों-, उसने जो कुछ किया है, क्या उसके लिए उसके फ्रेंड उसे माफ करेंगे। इस बात को सोच सोच के जान बहुत परेशान हो रहा था। उधर जी और वैसांग दोनों को ये पता चल चुका था कि जान वापस आ गया है। दोनों बहुत खुश थे, लेकिन उतना ही जी जान से नाराज थी, क्योंकि जान ने कुछ भी उन दोनों को नहीं बताया था। वो बहुत गुस्सा थी कि जान ने आखिर ज-, वो जान के बेस्ट फ्रेंड थे और जान ने उनको कुछ भी बताना जरूरी नहीं समझा, इसलिए जी बहुत गुस्सा थी। तभी ईबो आ-, अंदर रूम में आता है। वो जान को देखता है और एक स्माइल करता है। जान ईबो को देखता है और एक स्माइल करता है। वो जान से, ईबो जान से पूछता है, जान तुम कब वापस आए? तभी जान कहता है, मैं थोड़ी देर पहले ही आया। ईबो जान के पास जाता है और उसके फोरहेड पे किस कर लेता है। तभी जान कहता है, तुम जल्दी फ्रेशन अप हो जाओ, डिनर रेडी है। ईबो ओके कहता है और वो भी फ्रेश होने चला जाता है। तो फ्रेश होके आता है, रेडी होता है, दोनों नीचे जाते हैं और डिनर करते हैं। डिनर फिनिश होने के बाद दोनों रूम में आते हैं। दोनों एक दूसरे को कडल करके बेड पर लेटे हुए थे। तभी ईबो जान से कहता है, जान तुमने ऑफिस ज्वाइन करने के बारे में क्या पूछ-, सोचा है? जान ईबो को बड़ी बड़ी आंखों से देख रहा था, क्योंकि उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि उसे क्या, वो ईबो से क्या कहे। वो ईबो को देखे जा रहा था। तभी ईबो कहता है, जान मैंने तुमसे कुछ पूछा है, बताओ तुमने ऑफिस ज्वाइन करने के बारे में क्या सोचा है? क्या तुम कुरियर कंपनी ज्वाइन करना चाहते हो या वांग कॉरपोरेशन को? जान कुछ भी नहीं कहता। तो ईबो कहता है, ठीक है, कल तुम कुरियर कंपनी चलना, ठीक है? तुम अगर वहीं ज्वाइन, मुझे लगता है तुम वहीं ज्वाइन काम करना चाहते हो तो तुम वहीं ज्वाइन हो सकते हो। जान कुछ भी नहीं कह रहा था। ईबो कहता है, जान तुम्हारे फ्रेंड्स तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, तुम्हें जी और वैसांग से एक बार बात करनी चाहिए।
जान को तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या कहना चाहिए। वो बस ईबो की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है। ईबो जान के फोरहेड पे किस करता है और उसके लिप्स पे किस करता है। दोनों इसी तरह थोड़ी देर में सो जाते हैं। अब हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं। मॉर्निंग में दोनों रेडी होके नीचे आ रहे थे। दोनों ब्रेकफास्ट करते हैं और ऑफिस के लिए निकल जाते हैं। जान बहुत नर्वस था कि वो ऐसा वैसांग और जी को कैसे फेस करेगा। ईबू ये सब कुछ समझ रहा था क्योंकि जान के फेस से साफ दिख रहा था। ईबू जान से कहता है, जान तुम्हें उन्हें फेस करना होगा, वो तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड्स हैं और वो सिर्फ गुस्सा है क्योंकि तुमने उन्हें कुछ भी नहीं बताया। जब तुम उन्हें समझाओगे तो वो समझ जाएंगे। लेकिन ईबो जान को ये नहीं बताता है कि जी और हेसांग को जान और ईबो के बारे में सब कुछ पता है। जान एक स्माइल करता है। थोड़ी देर में दोनों को, कुरियर को ऑफिस में पहुंच जाते हैं। ईबो तो कार से निकल जाता है, लेकिन जान जान की तो हिम्मत ही नहीं हो रही थी। तभी ईबो जान की साइड का डोर ओपन करता है और हाथ अपना हाथ जान का हाथ पकड़ता है और उसे बाहर निकालता है। वो कहता है, जान चलो। जान बेचारा, उसकी हालत तो बहुत खराब थी क्योंकि उसे नहीं समझ आ रहा था कि वो अपने दोस्तों से क्या कहेगा। धीरे धीरे दोनों ऑफिस के अंदर जाते हैं। जी और वैसा जैसे ही जान को देखते हैं, एक पल के लिए तो वो सोचते हैं कि जाके जल्दी से जान को हक कर लें, लेकिन वो इतना गुस्सा थे कि वह सिर्फ ईबो को गुड मॉर्निंग बोलते हैं और वहां से निकल जाते हैं। वो जान की तरफ देख भी नहीं रहे थे। इस बात से जान बहुत हर्ट होता है, उसे बहुत बुरा लगता है। वो जी के पीछे जाता है, लेकिन ना जी बात कर रही थी ना वैसांग बात कर रहा था। तभी ईबो वो ईबो की तरफ देखता है तो ईबो जान से कहता है, जान तुम्हें अपने दोस्तों से बात करनी चाहिए, एटलीस्ट तुम कोशिश तो करो, उनसे सॉरी बोलो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। जान हम्म कहता है। ईबो अपने केबिन में अंदर चला जाता है। जान जी और वैसांग के पास आता है, लेकिन जी और वैसांग तो इस तरह बिहेव कर रहे थे जैसे वो जान को देखा ही नहीं है उन दोनों ने। वो तो जान की तरफ बिल्कुल भी ध्यान भी नहीं दे रहे थे। जान दोनों को देखता है, वो जी से कहता है, जी प्लीज मुझसे बात करो, वैसांग तुम तो करो। लेकिन दोनों दोनों में से कोई भी जान से बात नहीं कर रहा था। जान जान की तो हालत जैसे बहुत खराब हो रही थी।
जी जान जी से कहता है, जी प्लीज़ मुझसे बात करो, मैं जानता हूँ मैं, मैं मैंने गलती की है, पर तुम दोनों मुझे इस तरह इग्नोर नहीं कर सकते, मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ। तभी जी गुस्से में जान को देखती है और कहती है, फ्रेंड? हम फ्रेंड्स थे? कब जान, कब फ्रेंड्स थे हम? तुम छोड़ के चले गए, तुमने बताया तुम वांग वांग मेंशन में रहते थे, तुमने बताया तुम तुम और और मैं तुमसे क्या कहूँ, तुम्हें क्या लगता है हमें कुछ भी पता नहीं है? जान तो बस बड़ी बड़ी आंखें करके जी की तरफ देखे जा रहा था और वैसा कहता है, जान मुझे लगा कि हम बहुत अच्छे दोस्त हैं, तुम हमसे कभी कुछ नहीं छुपाते, लेकिन तुमने तुमने तो हमें कुछ भी बताना जरूरी नहीं समझा। इतना कुछ चल रहा था तुम्हारी लाइफ में और तुमने तुमने हमें ये भी नहीं बताया कि तुम और सर दोनों रिलेशन में हो। जान तो बड़ी बड़ी आंखें करके दोनों को देखने लगता है और बोलता है, तो, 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 तुमसे किसने कहा? जी एक स्माइल करती है और कहती है, अच्छा तो तुम्हें बुरा लग रहा है, हमें पता चल गया। तो जान कहता है, जी मेरी बात सुनो, बुरा नहीं लग रहा है, प, प, पर तुम समझ रही हो ना। जी कहती है, नहीं मैं बिल्कुल नहीं समझ रही, और मैं क्यों समझूं? एक बात बताओ, क्या तुमने हमें समझाने की कोशिश की? तुमने हमें बताया कुछ भी? हमें तुमसे कोई बात नहीं करनी। जान जी की तरफ देखता है। जान अब ऐसा पप्पी फेस बनाता है कि एक पल तो जी को लग रहा था कि बस जान को माफ करके जल्दी से उसको अपने गले से लगा ले, लेकिन वो फिर भी गुस्सा दिखाती है। वो कहती है, तुम कुछ भी करो, हम दोनों तुम्हें माफ करने वाले नहीं हैं, समझे तुम? तभी जान कहता है, अच्छा ठीक है, मैं घुटनों पे बैठ जाता हूँ, मैं अपने कान पकड़ लेता हूँ, प्लीज जी मुझे माफ कर दो, मैं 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 तुम्हें सब कुछ बताऊंगा। तो जी कहती है, तुम्हें जरूरत नहीं है, हमें ऑलरेडी सब कुछ पता है, समझे तुम? जान कहता है, क्या? तो जी कहती है, हाँ मुझे तुम्हारे और सर दोनों के बारे में सब कुछ पता है, तुम्हें इतना कुछ हमें बताने की जरूरत नहीं है। तो जान कहता है, पर तुम्हें कैसे पता? तो जी कहती है, अच्छा तुम्हें क्या लगता है हाँ, हम सिर्फ तुम्हारे फ्रेंड्स हैं? तो ये जान कहता है, क्या तुम्हारे फ्रेंड्स का मतलब क्या है? तभी ईबो पीछे से आता है और जी को देख के एक स्माइल करता है। जी भी ईबो को देख के एक स्माइल करती है। तो ईबो कहता है, जी वैसा बहुत हो गया, अब तुम दोनों को जान को माफ कर देना चाहिए। तभी जी कहती है, नहीं सर बिल्कुल नहीं, हम इसे बिल्कुल माफ नहीं करेंगे। जान तो ये सब देख रहा था कि ईबो जी और वैसांग किस तरीके से बात कर रहे थे। तभी ईबो कहता है, जान तुम्हें इस तरह शौक होने की जरूरत नहीं है, मैंने जी और वैसांग को सब कुछ बता दिया है। जान कहता है क्या? हाँ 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 आपने सब कुछ बता दिया? तो ईबो कहता है हाँ, क्योंकि मैं उनसे तुम्हारे बारे में पूछता तो क्या कह के पूछता, इसलिए मैंने उनको सब कुछ सच सच बता दिया। जान बड़ी बड़ी आंखें करके बस ईबो को देखने लगता है। ईबो एक स्माइल करता है और जब जान कुछ भी कहे उससे पहले वहां से भाग जाता है। जी फिर से जान की तरफ देखती है गुस्से वाले लुक में। तभी जान कहता है जब तुम्हें सब कुछ पता चल गया है तो तुम मुझे माफ कर सकती हो ना? तो जी कहती है बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हें बिल्कुल माफ नहीं करूंगी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमसे कुछ भी छुपाने की। तो जान क्या अपने घुटनों पे बैठ जाता है और कहता है प्लीज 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 जी माफ कर दो वैसांग प्लीज। तो वैसांग कहता है अगर जी ने माफ किया तो मैं भी कर दूंगा। तो फिर से जान वैसांग की तरफ देखने लगता है, लेकिन वैसांग वैसांग को तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा था। और जी एक स्माइल करती है और जान से कहती है ठीक है इस बार ठीक है, लेकिन नेक्स्ट टाइम अगर तुमने हमें ऐसे बिना बताए कहीं गए या हमसे कुछ भी छुपाया तो याद रखना हम तुमसे लाइफ टाइम में कभी बात नहीं करेंगे। ये जान यस कहता है मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं मैं कभी भी तुमसे कुछ भी नहीं छुपाऊंगा। तीनों एक ग्रुप हग करते हैं। तभी जी जान से कहती है जान तुम तब लैन वांग ईबो के साथ रिलेशनशिप में थे, तुमने हमें बताया तक नहीं। तो जान कहता है जी तुम जानती हो ना सब कुछ कितना कॉम्प्लिकेटेड था और उस टाइम मैं बस उनके साथ रहता था, रिलेशनशिप में नहीं था। जी एक स्माइल करके जान से कहती है अब तुम झूठ मत बोलो। जान कहता है प्रॉमिस जी, जब तुम मुझ पर ट्रस्ट क्यों नहीं कर रही? तो जी कहती है ठीक है ठीक है कर लिया ट्रस्ट। इस तरह वो तीनों बातें करने लगते हैं। जान उनको सब कुछ सच सच बताने लगता है। जी को एक पल के लिए तो लिली पर बहुत गुस्सा आता था, आ रहा था, पर फिर वो कहती है खैर जान जो कुछ हुआ वो छोड़ो, पर मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ, ऐसा कहती है और फिर से जान को हग कर लेती है और वह को भी जान को हग कर लेता है। तीनों बातें करने लगते हैं। फाइनली जान थोड़ा रिलीफ फील करता है। फाइनली उसके फ्रेंड्स उससे नाराज नहीं है, उसने अपने फ्रेंड्स को मना लिया, वो थोड़ा रिलैक्स फील करता है। तभी सेक्रेटरी जो जान के पास आते हैं और उनसे कहते हैं आपको सर ने बुलाया है। जी कहती है जाओ, लगता है तुम्हारे बॉयफ्रेंड को अच्छा नहीं लग रहा, तुम हमारे साथ हो। जान कहता है जी अब तुम मुझे टीस करना बंद करो। जी कहती है अभी हमने तुम्हें टीस किया कहाँ है, अभी तो शुरुआत है।
जान देखो हम तुम्हें कितना परेशान करते हैं। जान कहता है क्या? जी कहती है कुछ नहीं, जाओ जाओ, तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने तुम्हें बुलाया है ना। जान एक स्माइल करता है और सेक्रेटरी जो के साथ अंदर चला जाता है। जान जैसे ही केबिन में पहुंचता है, सेक्रेटरी जो तो बाहर रह जाते हैं। ईबू जान, जान को जैसे ही देखता है उसे हक कर लेता है और कहता है हैप्पी, क्या तुम्हारे फ्रेंड्स मान गए? तो जान कहता है हम्म, पर आपने मुझे क्यों बुलाया? तो ईबू कह रहा, ईबू कहता है क्योंकि मैं तुमको मिस कर रहा था। जान कहता है क्या मिस कर रहे थे, पर मैं तो यही हूँ ना। जान कहता है वो मुझे नहीं पता, ईबू कहता है वो मुझे नहीं पता, पर मैं तुम्हें अपने पास देखना चाहता हूँ, अपने सामने देखना चाहता हूँ। ऐसा कहता है और जान को दीवार के सहारे पिन कर देता है और उसके लिप्स पे बहुत ही पैशनेट तरीके से किस करने लगता है। जान और ईबू दोनों अब एक दूसरे को बहुत ही हॉट और डीप किस किए जा रहे थे। धीरे धीरे ईबू जान की शर्ट का बटन ओपन करने लगता है। तभी जान कहता है कि क्या कर रहे हैं आप, रुको, ये, ये ऑफिस है, बिल्कुल नहीं, हम यहाँ कुछ भी नहीं करेंगे। ईबू कहता है जान, जान कहता है बिल्कुल नहीं, मैंने कहा ना ये सब करने की सोचना भी मत आप। ईबू कहता है पर मुझे करना है। जान कहता है सच में आप बहुत सेमलेस हो। तो ईबू कहता है ठीक है मैं सेमलेस ठीक हूँ, पर मुझे करना है। जान कहता है बिल्कुल नहीं, मैंने कहा ना। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे। बाय बाय, टेक केयर।